हेलो गाइस, कैसे हैं आप? नमस्कार। अब मैं आपको राखी के उपलक्ष्य में हरी भरी हेल्दी सी रेसिपी बनाना सिखा रही हूँ। ये बहुत ही हेल्दी है और खाने में बहुत ही टेस्टी। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए, मैंने ले लिए हैं परमल। क्या कहते हैं इसको, मैंने अच्छे पानी से धो लिए हैं। इस तरीके से प्लेट में रख लिए हैं। मैं आपको परमल की ऐसी मिठाई बनाना सिखा रही हूँ जो आपने कभी ना बनाई हो। देखिए, इसके हमने दोनों कोनों को चाकू की सहायता से काट लिया है। इसको हम चाकू से ऐसे ऐसे छिलकों को निकाल लेंगे। चाहे तो जो आलू छीलने वाली छलनी होती है, छीलते हैं जिससे, इससे भी आप छील सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से पतला पतला सा ये छिलका जो है, जो हार्ड होता है, इसको हम निकाल लेंगे। ये इसी तरीके से हम सारे परमलों के इन छिलकों को निकाल लेंगे। ये, और इसको हम बीज से, चाकू की सहायता से इसको काटेंगे। जो इसके अंदर जो हमारा बीज होता है, इसको हम निकाल देंगे। ये देखिए, चाहे वो सॉफ्ट हो चाहे हार्ड हो, उस बीज को हमें बाहर निकालना है इस तरीके से। ये देखिए, ये मिठाई जो हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी बनेगी और हेल्दी बनेगी। इसी तरीके से हमने सभी को काट के, छील के, बीज के छिल, बीजों को निकाल दिया है। कढ़ाई में हमने रख दिया है एक गिलास पानी। सभी परमलों को इसमें हम डाल देंगे और एक मिनट तक इसको बॉईल करके निकालेंगे। देखिए, इसे ज़्यादा देर तक हमने बॉईल नहीं करना है, इसको खाली हमने हल्का सॉफ्ट करना है, तो एक मिनट में सॉफ्ट हो जाता है। एक पैन ले लिया है, उसमें हमने दे दिया सौ ग्राम खोया। मैंने ढाई सौ ग्राम परमल की रेसिपी में आपको बताया, मेरा इसमें सौ ग्राम खोया लगा है। इस तरीके से इसको हल्का सा भून लेंगे, बहुत ज़्यादा इसको हम डार्क ब्राउन जैसा नहीं करेंगे। देखिए, हल्का सा हमारा भून के तैयार हो गया है। इसकी जो पौष्टिकता होती है बहुत ही अच्छी होती है। इसमें हमने डाल दिया दो चम्मच नारियल का बुरादा और इसमें डाल दिया हमने कटे हुए ड्राई फ्रूट। आप कोई भी डाल दीजिए। और थोड़ी सी डाल दी चीनी, क्योंकि जो इसमें बहुत चीनी हम नहीं डालेंगे, क्योंकि हमने आगे क्या करना है वो भी आपको बताएंगे, इसलिए हमने इसमें चीनी अपने स्वाद अनुसार भी आप डाल सकते हैं, मैं थोड़ी कम ही मात्रा में रखिएगा। इसको अलटते पलटते हुए हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। देखिए, इस तरीके से इसको मिक्स करेंगे तो खोया ये सब हमारा ड्राई सा हो गया है। ये देखिए, हमारे दो मिनट हो गए इसको उबलते, इसको हम अच्छे छन्नी से छान के इस पानी को इस तरह से परमल को निकाल लेंगे पानी में से। ये देखिए कितने अच्छे ये हेल्दी हो रहे हैं हरे हरे से। उसी कढ़ाई में हम एक कटोरी चीनी रख देंगे और एक ही कटोरी इसमें हम पानी डालेंगे और चीनी को मेल्ट होने देंगे। देखिए, उसी भगोने में हमने परमल को उबाला था तो कैसे उसमें निशान सा बन गया है, इसलिए हमने उसी कढ़ाई को यूज़ किया है। देखिए, चीनी हमारी मेल्ट हो गई है। इसमें हमने डाल दिया दो तीन कुटी हुई हमने डाल दिया इसमें इलायची, जैसे में सुगंध हमारी अच्छी खुशबू आ जाएगी। और थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है तो हमने जो पानी में उबाले हुए परमल थे इनको भी हमने इसी चाशनी में फिर से डुबो देना है। उसको एक मिनट तक बॉईल कर लेना है ताकि जो उसका मीठापन है इसमें आ जाए।
इसलिए हमने उस सामग्री में मीठा थोड़ा कम रखा था क्योंकि हमें चाशनी में इसको बॉयल करना था। बस एक मिनट से बॉयल करके इसको भी हम बाहर निकाल लेंगे प्लेट में, क्योंकि बहुत ज़्यादा देर तक इसको हम बॉयल करेंगे तो ये हमारे जो होते हैं गल जाएँगे। तो इसको हमने गलाना नहीं है, बस एक मिनट तक इसको उबालना है और छन्नी की सहायता से इसको हमें बाहर निकालना है। ये देखिए, इस तरह से अच्छे से छान लेंगे और इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। आप पंखे में इसको एक मिनट के लिए भी रखेंगे तो अच्छे से ये ठंडा हो जाएगा। ये देखिए, अभी ठंडे हो गए हैं। अब इसमें जो हमने सामग्री बना के रखी थी खोए वाली, इसके अंदर हम स्टफिंग को भर देंगे। ये देखिए, इस तरीके से। और ये मिठाई बहुत ही टेस्टी होगी। ऊपर से चाहे तो आप इलायची भी कूट के लगा सकते हैं। और मैंने इसमें थोड़ी सी टूटी फूटी रखी थी बच्चों की तो मैंने वो उसमें थोड़ा सा लगा दिया सजाने के लिए और खाने में भी इसका स्वाद थोड़ा सा बढ़ सकता है। इसी तरीके से सभी परमलों में हम इस तरीके से भर देंगे खोया वाली सामग्री को। ये देखिए, कितनी अच्छी दिख रही है देखने में, उतनी अच्छी है खाने में भी होगी। और इसमें हम एक एक करके सभी को भर लेंगे इस तरीके से। परमल जो बच्चे ना खाते हों, इस मिठाई को देख के ज़रूर खाएँगे, क्योंकि परमल की मिठाई लग नहीं रही है, ऐसी लग रही है कि बाज़ार की रेडीमेड मिठाई होगी। इस पर हमने टूटी फूटी एक एक पीस इसमें लगा दिया है। देखिए, इस तरीके से हमारी मिठाई बनके हो गई तैयार।